औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की एक नई वीडियो में आप सभी को अपने चैनल पर खुश आमदीद कहती हूँ। आज मैं बात करूँगी Balghum Wali Khansi Ka ilaj Or Khushk Khansi Ka ilaj। तो पहले बात करते हैं जी Balghum Wali Khansi Ka ilaj। गेहूं में एक पाव मिट्टी के बर्तन में जला लें, इसी बर्तन में हल्दी भी ब्राउन कर लें, दोनों को मिलाकर पाउडर बना लें। आधा चम्मच बड़ों के लिए और चौथाई चम्मच बच्चों के लिए। सुबह शाम दूध या शहद के साथ खा लें। Khushk Khansi Ka ilaj। रोज़ाना रात को 10 या 12 बादाम ले लें, इनको पोटली में बांध के गर्म पानी की भाप में 10 मिनट दम दे दें। जब अच्छी तरह दम हो जाए तो छिलका उतार कर दोबारा गर्म पानी की भाप में लटका कर गर्म कर लें। फिर गरम गरम बादाम खा लें। एक हफ़्ता बादाम खाने से इंशाअल्लाह आपको खुश्क खांसी से निजात हासिल होगी। ये थी मेरी आज की वीडियो। लेकिन वीडियो को एंड करने से पहले मेरी आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जल्दी से जाके subscribe कर दें, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, कमेंट कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियो आप तक पहुंच सके। तो बहुत जल्द मिलेंगे एक नई वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल।